प्यारे छात्रों, आप सबों का मैं बंशीधर शर्मा अपने चैनल पे स्वागत करता हूँ। आज के इस वीडियो सेशन में हम समझने वाले हैं पूर्णांक संख्याओं को हम संख्या रेखा पे कैसे निरूपित करें, यानी representation of integers on number line. Generally number line पे रिप्रेजेंट करने में हमें बहुत सारा कन्फ्यूजन होता है, जीरो को कहाँ रिप्रेजेंट करें, 1 यूनिट कितना बड़ा लें, और छोटा-छोटा न्यूमरल 2 4 5 होता है वो तो हम कर लेते हैं। अगर आपको 5 लाख दे दे number line पे रिप्रेजेंट करने के लिए फिर कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है, 5 करोड़ दे दे फिर कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। तो इस एक वीडियो में हम कोई भी न्यूमरल जो आप अपने मन में इमेजिन करेंगे इंटीजर, वो सारा इंटीजर रिप्रेजेंट करने के लिए सीख जाएंगे। क्योंकि सारा इंटीजर जो होता है वह नेचुरल और होल भी होता है, होल नंबर भी इंटीजर है और नेचुरल नंबर भी इंटीजर है। तो इस एक ही वीडियो सेशन में हम इंटीजर, होल नंबर और नेचुरल नंबर तीनों को number line पर रिप्रेजेंट करने के लिए बतलाने वाले हैं। तो चलिए एक एक कर समझते हैं। सबसे पहले देखते हैं number line होता क्या है। number line कहने का मतलब ही है कि वैसा लाइन जिस पे नंबर को रिप्रेजेंट किया जाए, वैसा लाइन जिस पे नंबर को रिप्रेजेंट किया जाए वह number line कहलाता है। इसे हम दर्शाने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए एक लाइन सबसे पहले ड्रॉ करते हैं। लाइन जो होता है इसका इनफाइनाइट लेंथ होता है, तो दोनों साइड में एरो लगा देते हैं ताकि ये इनफाइनाइट लेंथ का शो करे। इसके बाद जनरली बीच में कहा जाता है पॉइंट लेने के लिए, आप कहीं भी ले सकते हैं, लेफ्ट में ले लें, राइट में ले लें। थोड़ा देर के लिए बात बतलाएंगे हम कि कहाँ लेना आपके लिए बेहतर होगा और किस टाइप का न्यूमरल होगा, यानी सिचुएशन बेस पे वो किया जाता है कि लेफ्ट में भी जीरो आप रख सकते हैं और राइट में भी जीरो रख सकते हैं। वो सिचुएशन थोड़ा देर के बाद पहले जनरल फॉर्म हैंडल कर लेते हैं। तो जीरो एक, एक जगह कहीं भी पॉइंट ले लेना है, जनरली बीच में जो दिख रहा है उसके बीच में, क्योंकि एक्चुअल में लाइन का लेंथ फिक्स नहीं है तो एक्चुअल इसका बीच हम कहाँ से लाएं भाई, जिसका लंबाई ही नहीं मालूम है उसका बीच आप कैसे लाएंगे। तो एक्चुअल बीच नहीं, जो कॉपी पे आपको दिख रहा है इसका सेंटर ले लीजिए आप अपने से और जीरो रिप्रेजेंट कर दें। उसके बाद लेफ्ट राइट दोनों में इक्वल डिस्टेंस में बांटना है। वह डिस्टेंस 1 सेंटीमीटर का भी हो सकता है, 2 सेंटीमीटर का भी हो सकता है, 1 मीटर का भी हो सकता है, 1 किलोमीटर का भी हो सकता है, यानी कोई भी डिस्टेंस हो सकता है। लेकिन आपको सोचना है कि क्या है आपका कॉपी का पेज जो होता है मीटर में होता है, किलोमीटर में होता है, नहीं होता है। इसके चलते इतना बड़ा डिस्टेंस हम नहीं लेते हैं, हम जनरली छोटे-छोटे डिस्टेंस को लेते हैं। तो अब देखिए बाय the way एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं कि अगर आपको 5 रिप्रेजेंट करना है, पाँच रिप्रेजेंट करना है और आप देख रहे हैं कि यहाँ से इसके पहले तक, यहाँ तक भी ले सकते हैं, लेकिन देखने में थोड़ा यह भद्दा लगेगा। तो इससे थोड़ा पहले तक अगर आपके कॉपी में स्पेस पाँच सेंटीमीटर का है तो एक सेंटीमीटर को एक इकाई ले लेंगे और इस तरह से बराबर बराबर डिस्टेंस लेते जाएँगे। एक, दो, तीन रिप्रेजेंट हो गया, चार और लास्ट में पाँच। यहाँ एक सेंटीमीटर बराबर 1 यूनिट हमने मान लिया। इसी के जगह पर अगर यहाँ 10 सेंटीमीटर का स्पेस होता हमारे कॉपी में तो हम 2 सेंटीमीटर को भी एक इकाई ले सकते थे। अगर 15 सेंटीमीटर का स्पेस होता तो 3 सेंटीमीटर को एक इकाई ले सकते थे और इजीली 5 को रिप्रेजेंट कर देंगे। First point one, second two, third, fourth और फिफ्थ पॉइंट 5 को रिप्रेजेंट करेगा। यहाँ ये ख्याल रखना है कि राइट साइड में जब हम रिप्रेजेंट करेंगे तो पॉजिटिव न्यूमरल को और लेफ्ट साइड में निगेटिव न्यूमरल को। ऐसा इसलिए किया गया ताकि कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, क्योंकि ऐसा रूल अगर नहीं होता तो कोई बच्चा राइट में निगेटिव को रिप्रेजेंट कर देता, कोई लेफ्ट में, तो फिर कंफ्यूजन हो जाता, आपस में ही विवाद हो जाता। इस विवाद से बचने के लिए गणितज्ञ लोग, मैथमेटिशियन लोग इसे फिक्स कर दिए कि राइट में जब भी आपको रिप्रेजेंट करना है तो पॉजिटिव न्यूमरल को और लेफ्ट में निगेटिव न्यूमरल को रिप्रेजेंट करना है। तो इस तरह से आप 5 को रिप्रेजेंट कर दी। अगर यहाँ 500 रिप्रेजेंट करना होता, कितना? 500, और आपके पास 5 सेंटीमीटर का ही स्पेस है कॉपी में, तो एक सेंटीमीटर आपको 100 यूनिट के बर, या एक यूनिट एक सेंटीमीटर अगर लेंगे तो वह 100 को रिप्रेजेंट करेगा। यहाँ एक सेंटीमीटर जो डिस्टेंस लिए, यानी एक फर्स्ट यूनिट जो है वह 100 को रिप्रेजेंट करेगा, और इसी को 100 बराबर भाग में बांट देंगे तो पहला पॉइंट होगा वो एक को रिप्रेजेंट करेगा। तो चूंकि हमें चाहिए 500, तो फर्स्ट पॉइंट हो गया 100 को, तो सेकंड पॉइंट 200, 300, 400 और 500 को रिप्रेजेंट कर दिया। इसी तरह से अगर यहाँ 5 लाख रिप्रेजेंट करना होता तो एक सेंटीमीटर बराबर 1 लाख मान के यहाँ 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख रिप्रेजेंट हो जाता। 5 करोड़ भी अगर रिप्रेजेंट करना रहेगा तो आपको ये सोचना है कि हमारे कॉपी में कितने स्पेस है। अगर यही स्पेस 4 सेंटीमीटर है, 5 नहीं बल्कि 4 सेंटीमीटर ही है, और आपको 5 लाख रिप्रेजेंट करना है, तो 5 लाख में जब आप 4 से डिवाइड करेंगे तो 1,25,000 आएगा, यानी 1 सेंटीमीटर पर 1,25,000 को शो किया जाएगा, दूसरे सेंटीमीटर पे 2,50,000, तीसरा उसी के मल्टीपल में शो करना होगा, इसी तरह से आगे।
तो कितना भी बड़ा न्यूमरल रहे, आपको विवेक लगाना है कि एक यूनिट हम किस डिस्टेंस को माने। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि इस पर हम इसे सिर्फ रिप्रेजेंट कर रहे हैं, नंबर को दर्शा रहे हैं कि ऐसा होता है नंबर। इसमें चूंकि इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट होता है तो इसी के चलते हम इसमें नंबर भी इनफाइनाइट होता है तो इस पर दिखा देते हैं, इस पर आराम से शो कर देते हैं। यह जो है लाइन जो है इनफाइनाइट पॉइंट का कलेक्शन है, अनंत बिंदुओं का समूह है, तो यह जो है इस पर कोई भी न्यूमरल हम दर्शा देते हैं। तो जितना भी 500, 5 लाख, 5 करोड़ सारा न्यूमरल रिप्रेजेंट कर दिया। ठीक इसी तरह से निगेटिव न्यूमरल भी इस पर हम रिप्रेजेंट कर देंगे। सेम ही डिस्टेंस सेम लेना, सेम डिस्टेंस इसके कारण लेना है क्योंकि देखिए यहाँ से यहाँ नंबर का गैप है 100 का और इसे लिए 1 सेंटीमीटर, तो फिर नंबर गैप तो 100 का ही है ना, 200 माइनस एक सौ सौ का। उसी तरह से यहाँ भी 100 का, तो 100 का गैप है तो बीच का लेंथ सेम रहेगा तभी ना same number of number gap show करेगा। अगर इसी के जगह पर 50 का शो करना रहता तो पहले हम ले लेते, यहीं ले लेते। इसी के जगह पे अगर 150 शो करना होता तो आगे ले लेते। तो नंबर गैप सेम अगर आप ले रहे हैं तो बीच का डिस्टेंस भी सेम रिप्रेजेंट करना होगा, तो सेम ले लेते हैं। तो अगर निगेटिव न्यूमरल रिप्रेजेंट करना है तो लेफ्ट साइड में भी वही डिस्टेंस ले लिया, जैसे पाँच माइनस फाइव हंड्रेड अगर रिप्रेजेंट करना है तो सेम पांच पार्ट में इधर भी बांट लेंगे। फर्स्ट पार्ट जो है माइनस वन हंड्रेड को रिप्रेजेंट करेगा, second part minus two hundred, minus three hundred, minus four hundred और इस तरह से यह माइनस फाइव हंड्रेड को रिप्रेजेंट करेगा। अगर माइनस फाइव लाख भी रिप्रेजेंट करना रहे तो वही स्पेस देख करके आपको समझना होगा कि हमारे कॉपी पे कितना स्पेस है, उसके मुताबिक हम काम कर लेंगे। अब आपको थोड़ा देर पहले हमने बतलाया था कि यह जीरो आप लेफ्ट में भी ले सकते हैं, राइट में भी ले सकते हैं। तो कब लेफ्ट लेना बेहतर होगा, कब राइट लेना बेहतर होगा, चलिए उसे समझते हैं। अगर आपको पॉजिटिव न्यूमरल बड़ा रिप्रेजेंट करना है तो आपको पॉजिटिव साइड में स्पेस ज़्यादा चाहिए, यानी राइट साइड में, तो आप ज़ीरो इधर भी ले सकते हैं, आपके लिए बेहतर होगा। अगर निगेटिव न्यूमरल बड़ा रिप्रेजेंट करना है तो जीरो इधर लेना बेहतर होगा, क्योंकि आपको लेफ्ट साइड में स्पेस ज़्यादा चाहिए। तो हमें किस साइड में स्पेस ज़्यादा चाहिए उसके अकॉर्डिंग हम वर्क करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम जीरो को रिप्रेजेंट करते हैं। क्यों? क्योंकि एक्चुअल तो सेंटर मालूम ही नहीं है। जब लाइन है इसका लेंथ ही नहीं मालूम है तो आप सेंटर कैसे ज्ञात करेंगे। जैसे हम कह दें कि कोई एगो व्यक्ति है जिसका लंबाई हमको मालूम नहीं है, लेकिन बताओ तुम कि उसका आधा कितना होगा, तो लंबाई मालूम ही नहीं तो आधा आप कैसे कर लेंगे। उसी तरह से लाइन का लेंथ मालूम नहीं है तो इसका बीच आप नहीं कर सकते, सिर्फ स्वविवेक से लिया जाता है एक पॉइंट को।
ताकि इधर भी मतलब हमारा काम हो जाए जो हमें रिप्रेजेंट करना है। तो अब हमें पूर्ण भरोसा है कि आपको कितना भी बड़ा न्यूमरल दे दिया जाएगा, आप आसानी से रिप्रेजेंट सारा इंटीजर को कर देंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक बार लाइक ज़रूर कर दे, आपके लाइक से ही वीडियो फॉरवर्ड होता है और इसी टाइप का वीडियो कंटिन्यू इस चैनल पे आते रहता है। तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि कोई भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। और जो जो कठिन टॉपिक आपके लिए है वो वहाँ कमेंट ज़रूर करें ताकि उसे हम इजी वे में समझाने का प्रयास करें। ये टॉपिक भी काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि वहाँ ये आप नहीं समझ पाते हैं कि गैप कितने का लें, क्या लें, सिर्फ ज़बरदस्ती कर दिया जाता है कि बराबर बराबर ले लो। तो नहीं, समझिए उस बात को कि ऐसा ही क्यों है, तो फिर आपको जीवन में कभी तकलीफ नहीं होगी। तो चलिए अब वीडियो को लास्ट करते हैं। अब शेष ये दूसरे वाले नंबर के लिए अलग-अलग सेपरेट वीडियो दे देंगे। एक वीडियो में रेशनल नंबर, अगला वीडियो में इरेशनल नंबर को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करने के लिए तो अलग-अलग फिर से दे देंगे।